हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी पके हुए केले के हलवे और बर्फ़ी बनाना। इस तरह के केले सभी के घरों में फेंक दिए जाते हैं, पक जाते हैं ज़्यादा तो उनका इस यूज़ वो नहीं कर पाते, फेंक देते हैं, उन्हें अच्छे नहीं लगते हैं। तो तो आज मैं इस तरह के केले का भी यूज़ करना आपको बताऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा पक जाते हैं उस केले का भी आप इस तरह से छील कर और काट काट लीजिए। यहाँ मैंने सारे केले को काट लिया है, टोटल चार केले का मैंने यूज़ किया है यहाँ पर। अब मैं मिक्सी जार ले लूँगी और उसमें सारे केले को जो हमने कटिंग करके रखा था उसे हम एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पर फ़ाइन पेस्ट एकदम स्मूथ सा तैयार हो गया है। देखिए फ्रेंड्स, कितना स्मूथ सा पेस्ट है, थोड़ा भी इसमें लम्स नहीं है। यहाँ हमने अब गुड़ ले लिया है, इसे हमने एकदम बारीक काट लिया है। गुड़ हमारे सेहत के लिए अच्छा है, इसलिए मैंने गुड़ का यूज़ किया। गर्म पानी डालकर उसे साइड रख दिया है ताकि मेल्ट हो जाए। अब मैं एक पैन पैन ले लूँ, गैस पे चढ़ा दी हूँ। अब इसमें मैंने दो चम्मच घी डाल दिया है, मेल्ट हो गया है। अब मैं इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लूँगी। एक से दो मिनट तक इसे अच्छे तरह से एकदम लो फ्लेम पर ही इस तरह से भुनाई कर लूँगी। ज़्यादा मीडियम या हाई फ्लेम नहीं करना है हमें, वरना यह जलने लगेगा। बस इसमें थोड़ा क्रंचीपन आना चाहिए और इसे निकाल ली हूँ। अब इसमें जो बचे हुए घी थे उसमें मैंने एक कटोरा आटा डालकर इस तरह से भूनूँगी इसे। इसे तब तक हमें भूनना है जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए और यह थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, हमारा थोड़ा सा कलर चेंज होने लगा है आटे का। इस तरह से देखिए दरदरा सा हमारे दिखने लगा है। तो इसी तरह से हमें इसे चलाते रहना है, वरना यह यह ज़्यादा एक साइड से जलने लगेगी। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से चलाइए और इसका जो हमने स्मूथ पेस्ट बनाया था केले का, अब हम इसे डाल देंगे हमारा आटे में। इस तरह से हम आटे के साथ इसे मिक्स करते रहेंगे। अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से मिक्स हो रहा है। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें और एक चम्मच हम घी ऐड करेंगे, इससे अच्छा टेस्ट आता है। अब हमने जो गुड़ को हमने पिघलने के लिए, मेल्ट होने के लिए रखा था, उसे हम इसे छन्नी के सहायता से छान लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा गुड़ में अशुद्धियाँ जो रहती है वह सारी निकल जाए। कितने भी अच्छे गुड़ लेंगे लेकिन इसे छान कर ही हम इसे बनाएँगे तो अच्छा रहेगा। अब हम इस गुड़ को इसमें डाल देंगे। गुड़ हमने डाल दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। गुड़ अच्छा होता है इसलिए हमने गुड़ का यूज़ किया है। आप यहाँ मिश्री का भी यूज़ कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स रखे थे उसे अब हम इसमें मिला देंगे, इसे अच्छा टेस्ट आएगा।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा हलवा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लिए हैं। इसके ऊपर थोड़ा से और ड्राई फ्रूट्स हमने डाल दिए हैं। देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। अगर आपके बच्चों को हलवे खाने पसंद ना हो, आप इस तरह से हलवे बनाकर उन्हें खिलाएँ, ज़रूर उन्हें पसंद आएंगे। यह एक हेल्दी और tasty tasty halwa बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आप इसके बर्फ़ी भी बना सकते हैं। इसे एक बर्फ़ी ट्रे लेकर ऊपर हमने घी लगा दिया। अब सारे बैटर को हम इस पर डाल देंगे और इस पर ड्राई फ्रूट्स थोड़ा अच्छे जो हमने रोस्ट करके रखा था उस पर डाल देंगे। और यहाँ पर हमने नारियल बुरादे को यहाँ डाल दिया है, इससे अच्छा टेस्ट भी आता है। तो अब हम इसे ठंडा होने के बाद इसे इस तरह से हम चाकू की सहायता से काट लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा बर्फ़ी बनकर भी तैयार हो गया। इस हलवे और बर्फ़ी की रेसिपी को आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिए, आपके घर में भी ज़रूर पसंद आएगा सभी को। और यह एक tasty और healthy healthy है, ये खाने में भी बहुत tasty लगता है। इसे आप चार से पाँच दिनों तक इसे फ्रिज में आप रख भी सकते हैं और आराम से कभी भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा यह रेसिपी पसंद आया तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर करें और आप भी एक बार बनाकर ट्राई करें। Thank you.